9 अप्रेल से चैप्त नवरात्र शुरू होने वाले हैं और मा अंबिका की भूमी कही जाने वाले अंबाला में नवरात्री की धूम देखने को मिल रही है बाजार पूरी तरह सज चुके हैं और लोग जंग कर खरीदारी कर रही हैं मा अंबिका की धर्ती कही जाने वाले अंबाला में हर साल नवरात्री की धूम देखने को मिलती है इस बार नवरात्री की शुरूवात 9 अप्रेल से होने जा रही है नवरात्री पर दिवी दुर्गा के 9 अलग-अलग स्वरूपों की विदि विधान के साथ पूज अरचना की जाती है नवरात्री के 9 दिनों तक कई लोग उपवास रखते हैं अंबला के बाजार पूरी तरह सज चुके हैं और लोग मा के शंगार के समान करीद में पहुँच रही हैं दुकांदर महलाओं ने बताया कि इस बर मा की कई नई प्रिकार की चुनरियां बाजार में आई हैं कयों में मोर पंक भी बना हुआ है नवरात्रों का तोहार बहुत ही मानता पूरुक है लोग इसको बड़ी धूमधाम से मनाते हैं बाता का जो तोहार है हर लोग शर्दा से मनाता है नवरात्रों के ट्यूजे से पहला नवरात्रा शुरू है इससे लोग में बहुत उत्साह देखा जा रहा है इसमें मिट्टी के कसोरे बहुत बिकते हैं इसमें सारे जो पंच मेवा हो गया जोट का समान घी सब बोहत ही अच्छे चुनिया अलगलग तरह की फैस्टिवीए मोर पंके डिजाइन में सब अलगलग तरह की चुनिया आई है और हार माला मातगे आसन बोहुत ही सुंदर सुंदर आयों इसको पूर्णा देखा जा रहा ह बाजार में शेंगार का समान खरीदने आई महला ने बताया कि हाई साल वो लोग नवरात्री की पूझा पूरी शद भाव से करते हैं और इस बार भी पूझा के लिए सारे समान लेने आए हैं नवरात्र की पहले दिन कलेश स्थापना की जाती है इसलिए खेत्री भी बीजते हैं नवरात्र को लेकर मंदर भी पूरी तर सच गए हैं अमबाला शहर इस्तित मातंबेगा देवी मंदर में हार नवरात्री शधलू मा का आशिरवात लेने आते हैं भीडना हूं इसके लिए मंदर में पुक्त अंतजाम किये गए हैं अमबालते टोटल नियूस के लिए क्रिष्ण बाली की रिपोर्ट